Good morning guys, today we are going to discuss about 51 modifier. I will let you know what is 51 modifier, when we have to use 51 modifier and when we do not have to use the 51 modifier. तो आज हम यही पता करेंगे कि कहाँ पे हम 51 modifier को यूज़ करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे और कहाँ पे हम यूज़ नहीं करना है अपने को। बेसिकली क्या है ना, जो 51 modifier है वो किस लिए यूज़ किया जाता है, वो किया जाता है मल्टीपल प्रोसीजर शो करने के लिए। Like doctor has done multiple procedure, so at that time we have to append 51 modifier. 51 modifier में रहता क्या है मेन चीज़ कि इसमें हम ये दिखाते हैं कि डॉक्टर ने एक से ज़्यादा प्रोसीजर किए हैं, ठीक है। जब देखिए मैंने यहाँ पे लिखा भी है whenever doctor is doing two procedure, ठीक है, जब भी डॉक्टर टू प्रोसीजर करेगा in that case we will append 51 modifier to show that doctor has done the multiple procedure. देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, उनमें ऑप्शंस को आप कैसे एलिमिनेट कर सकते हो। बेसिकली क्या है, सीपीसी का एग्ज़ाम निकालने के लिए आपको एलिमिनेशन मेथड आना चाहिए। तो आप कैसे ऑप्शन को एलिमिनेट करोगे, तो उसके लिए बेस्ट तरीका ये है कि हम जो 51 modifier है उसको कभी भी एड ऑन कोड के साथ में मतलब कोड नहीं करते। मतलब कोई भी चैप्टर है, लाइक सर्जरी चैप्टर्स हैं या फिर कोई अदर चैप्टर है लाइक लैप एंड पैथ और कोई भी मेडिसिन रहा, कोई भी चैप्टर हो, उनमें हम जब भी एड ऑन कोड होगा ना, एड ऑन कोड का मतलब रहता है कि कोई भी कोड जिसके आगे प्लस का साइन होता है, ठीक है, उनको हम एड ऑन कोड बोलते हैं। मतलब कोड से पहले आपको प्लस का साइन दिखेगा तो समझ जाना कि ये एड ऑन कोड है। तो उन एड ऑन कोड के साथ हम कभी भी 51 modifier यूज़ नहीं करते हैं। तो आपको बेसिकली करना क्या है, जब भी you will get options like that कि एड ऑन कोड के साथ 51 modifier है तो you can eliminate that options very easily. इससे आप क्या कर पाएंगे, जो ऑप्शन है रॉन्ग उनको जल्दी से जल्दी एलिमिनेट कर पाएंगे। क्योंकि मोस्टली क्वेश्चंस में क्या होता है कि जो ऑप्शन है उनमें जो एड ऑन कोड के साथ में क्या देते हैं, 51 modifier देते हैं। तो आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि हम 51 modifier कभी भी एड ऑन कोड के साथ किसी भी चैप्टर में यूज़ नहीं कर सकते। देखिए नीचे एग्जाम्पल भी दे रखा है मैंने, do not report 51 modifier with add on code. Like यहाँ तो देखो बेसिकली एग्जाम्पल के तौर पे दे रखा है, जैसे वैक्सीन के एड ऑन कोड्स हैं उनके साथ यहाँ पे शो किया गया है कि इनअप्रोप्रिएट कौन सा है और अप्रोप्रिएट कोडिंग कौन सा है। देखिए इनअप्रोप्रिएट में क्या किया है इन्होंने कि जो एड ऑन कोड है लाइक 90472, इस कोड को आप देखेंगे ना तो ये एड ऑन कोड होगा, यहाँ पे इसके साथ 51 modifier लगाया है। तो यहाँ पे मैंने क्या बताया था, कोई भी एड ऑन कोड है उसके साथ हम कभी भी 51 modifier यूज़ नहीं करते। लैब एंड पैथ में क्या है कि जो पैनल होते हैं, पैनल कोड होते हैं, उनके साथ भी हम 51 modifier यूज़ नहीं करते। तो यहाँ पे वही दे रखा है कि हम पैनल के साथ में कभी भी 51 modifier यूज़ नहीं करेंगे, उनको सेपरेटली विदाउट 51 modifier लिखेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। बेसिकली देखिए सिंपल चीज़ ये है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये देखना है कि डॉक्टर ने अगर मल्टीपल प्रोसीजर किया है तो at that time you have to append 51 modifier with the second procedure. जैसे एक प्रोसीजर, अ, लाइक एक्सीजन किया है, दूसरा रिपेयर किया है, तो एक्सीजन के साथ में आप नहीं यूज़ करोगे 51 modifier, you have to use with like repair, repair code के साथ में आपको 51 modifier यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी हुई है कि do not use 51 modifier with the primary procedure, it will always be use with the second procedure means lowest procedure. Like देखिए मैंने इसमें एग्जांपल में आपको बताया है, यहाँ पे देखिए एग्जांपल भी दे रखा है। इसका सिंपल कहने का मतलब ये होता है कि जैसे डॉक्टर ने दो प्रोसीजर किए हैं तो हम पहले प्रोसीजर के साथ में कभी भी 51 modifier यूज़ नहीं करेंगे, हमेशा हम दूसरा जो प्रोसीजर रहेगा, मतलब दूसरी जो चीज़ की होगी डॉक्टर ने, उसके साथ में 51 modifier यूज़ करेंगे। देखिए ना यहाँ पे डॉक्टर ने क्या किया है, यहाँ पे डॉक्टर ने पहला एग्जाम्पल देख लीजिए, यहाँ पे डॉक्टर ने क्या है, एक्सीजन किया है, एक्सीजन के साथ में उसने क्या किया है, क्लोजर किया है, मतलब लेसरेशन किया है। तो यहाँ पे पहला प्रोसीजर अपना क्या हो गया, डॉक्टर ने जो परफॉर्म किया है वो किया है एक्सीजन, ठीक है। दूसरा डॉक्टर ने क्या किया है, डॉक्टर ने किया है दूसरा क्लोजर, मतलब लेसरेशन, ठीक है, ये लेसरेशन हो गया। तो मैंने आपको बताया था कि पहले प्रोसीजर के साथ कभी भी 51 modifier नहीं जाएगा, हमेशा जो 51 modifier है वो दूसरे प्रोसीजर के साथ में जाएगा। देखिए यहाँ पे ये इसका राइट आंसर है, वो इसीलिए है कि यहाँ पे हमने क्या किया है, पहले प्रोसीजर के साथ में 51 modifier नहीं दिया है, ठीक है। अगर कभी भी पहले प्रोसीजर के साथ में आपको 51 modifier दिखता है तो उस ऑप्शन को आप इजीली एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। अभी आप इस क्वेश्चन को मत देखिए, आप केवल ये समझिए कि यहाँ पे हम जो 51 modifier है वो केवल सेकेंडरी प्रोसीजर के साथ में यूज़ करेंगे, मतलब जो लोएस्ट प्रोसीजर होगा, ठीक है। और इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जो रिम्बर्समेंट रहता है, जैसे पहला प्रोसीजर जो रहेगा ना, लाइक एक्सीजन जो डॉक्टर ने किया है उसका हम 100% पेमेंट करते हैं, ठीक है, ठीक है। और जो दूसरा है लाइक क्लोजर है, मीन्स यहाँ पे लेसरेशन जो हुआ है उसका 50% हम रिम्बर्समेंट करते हैं, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए यहाँ पे वही चीज़ लिखी हुई है, reimbursement is subjected to like 100% charge given to primary procedure, मतलब प्राइमरी प्रोसीजर को हम 100% चार्ज देंगे और जो सेकेंडरी प्रोसीजर है उसको 50% देंगे, जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया था, ठीक है। I hope you are getting my point. कभी भी आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना सीपीटी के, तो you have to check what is going on. जैसे सीपीटी में बेसिकली होता है क्या है, सीपीटी की फुल फॉर्म होती है current procedure terminology, means doctor क्या चीज़ परफॉर्म कर रहा है करेंटली, तो हम वो चीज़ देखते हैं, उस चीज़ के लिए ही हम कोड करते हैं हमेशा सीपीटी में। देखिए यहाँ पे अब एग्जाम्पल देख लीजिए 51 modifier का। अब patient presented for medial meniscal bucket handle tear left knee, arthroscopy with partial medial meniscectomy left knee and arthroscopic picking drill of the lateral femoral condyle was perform. मतलब यहाँ पे क्या क्या चीज़ परफॉर्म हुई है, यहाँ पे हुआ है मीडियल मेनिस्केक्टोमी, देखिए ये चीज़ परफॉर्म हुई है, दूसरा यहाँ पे ये चीज़ परफॉर्म हुई है। मैंने क्या बताया था आपको कि हम वो चीज़ यहाँ पे कोड करते हैं जो डॉक्टर परफॉर्म कर रहा है करेंटली, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज़ परफॉर्म हुई है, डॉक्टर ने क्या क्या परफॉर्म किया, मीडियल मेनिस्केक्टोमी और पिकिंग मतलब ड्रिलिंग होल, ठीक है। तो उसका देखिए जो कोड है मीडियल मेनेक्स्टोमी का वो है 29881, ठीक है, और जो ड्रिलिंग होल है उसका कोड है 29879, ठीक है। सो मैंने आपको पहले बताया था like whenever doctor is doing two different procedure at that time we will code that procedure, means वो पूरा जो सीपीटी रहेगा उसका, उसमें हम जो सेकंड अपना कोड रहेगा उसके साथ में 51 modifier यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, हमारा ऑप्शन बी सही रहेगा, क्योंकि डॉक्टर ने क्या क्या किया है, डॉक्टर ने क्या है मेनेक्स्टेक्टोमी एंड ड्रिलिंग होल, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था आपको, जब भी डॉक्टर दो प्रोसीजर करेगा at that time second procedure के साथ में आपको 51 modifier यूज़ करना है। तो ये एग्जांपल हो गया 51 modifier का। जब भी आप सीपीसी का एग्जाम देंगे ना तो आपको 51 modifier के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, तो आपको ये ध्यान रखना है कहाँ पे हम 51 modifier यूज़ करेंगे और कहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। बेसिकली क्या है, आपको एड ऑन कोड के साथ में modifier ये यूज़ नहीं करना है, कभी भी कोई भी एड ऑन कोड होगा किसी भी चैप्टर का, you will not use 51 modifier, ये ध्यान रखना है, ये की है, इससे आप बहुत सारे ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो। अभी और क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं 51 modifier का, ठीक है। देखिए क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले। A 64 year female who has multiple sclerosis fell from her walker and landed on the glass table. She lacerated her forehead, cheek and chin, and the total length of these laceration was 6 centimeter. Her right arm and leg had deep cut measuring 5 centimeter on each extremity. Her right hand and right foot had local had a total of 3 centimeter laceration. The ED physician repaired the laceration as follows. The forehead, cheek and chin had debridement and cleaning of glass debris with the laceration being closed with one layer closure, means 6.60 Prolene suture. The arm and leg were repaired by layered closure, 6-0 Vicryl subcutaneous suture and Prolene suture on the skin. The hand and foot were closed by adhesive strip. Select the appropriate procedure code. देखिए यहाँ पे क्या है, केवल एक चीज़ हुई है, समझ रहे हो, यहाँ पे मल्टीपल प्रोसीजर नहीं हुआ है, यहाँ पे क्या हुआ है, केवल एक ही चीज़ हुई है जो कि क्या है, लैसरेशन, ठीक है। यहाँ पे लैसरेशन है, ठीक है, मीन्स यहाँ पे केवल लैसरेशन में, लैसरेशन मीन्स रिपेयर हुआ है, ठीक है। तो रिपेयर के कोड अपने पास कौन से होते हैं, रिपेयर कोड हमारे होते हैं ये वाले 12053 और 12034। देखिए यहाँ पे ये जो कोड है ना, मैंने क्या बताया था, मल्टीपल प्रोसीजर होगा ना जब यूज़ करेंगे। देखिए ये जो 11042 कोड है ना, ये किसके लिए होता है, एक्सीजन वाला कोड होता है ये, ठीक है।
तो यहाँ पे हम 51 modifier यूज़ नहीं करेंगे इसमें। तो यहाँ पे हमारा राइट ऑप्शन कौन सा होगा, वो होगा डी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कहीं भी एक्सीजन नहीं है। ये वाला कोड एक्सीजन का है। ऑप्शन सी हम एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि एक्सीजन यहाँ पे नहीं हुआ है। ऑप्शन ए एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई ये भी एक्सीजन का कोड है, यहाँ पे भी एक्सीजन नहीं है। पूरे हमारे सिनारियो में केवल एक चीज़ हुई है जो कि वो है रिपेयर मीन्स लैसरेशन, ठीक है। लैसरेशन के कोड जो हैं हमारे वो हैं twelve zero fifty three, twelve zero thirty four. देखिए अभी मैं आपको एक जनरल वे में बता देता हूँ, जो ऑप्शन बी है उसको हम एलिमिनेट इसलिए करते हैं क्योंकि जो हमारा जब भी हम क्लोजर करेंगे किससे, एडहेसिव स्ट्रिप से, तो उसको हम कंसीडर नहीं करते एज अ लैसरेशन, इसलिए हम जो ट्वेल्व ज़ीरो ज़ीरो टू है उसको भी हम एलिमिनेट कर सकते हैं। तो हमारा राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ऑप्शन डी। सो ऐसे हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a forty six year old female had a previous biopsy that indicated a positive malignant margin anteriorly on the right side of her neck. A 0.5 margin was drawn out, drawn out and a 15 scale scalpel was used for full excision of an 8 centimeter lesion. Layered closure was performed after removal. The specimen was sent to permanent histopathological examination. What are the CPT code for this procedure? देखिए यहाँ पे पूछ रहा है पूरे प्रोसीजर के लिए क्या CPT code रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या क्या है, एक्सीजन हुआ है, ठीक है। दूसरा चीज़ क्या हुआ है, लेयर्ड क्लोजर, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था, जहाँ पे भी हम मल्टीपल प्रोसीजर करेंगे, यहाँ पे दो प्रोसीजर हो गए ना, डॉक्टर ने क्या क्या किया, एक तो एक्सीजन किया है, दूसरा डॉक्टर ने क्या किया है, रिपेयर किया है, ठीक है, दो चीज़ें हो गई। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 51 modifier यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अपने पास ऑप्शन कौन सा सही है, option C will be the right answer, क्योंकि जो 11626 कोड है वो अपना यहाँ पे एक्सीजन के लिए यूज़ हुआ है, और जो 12044 विद 51 modifier है वो अपना लेयर्ड क्लोजर के लिए यूज़ हुआ है। तो इस तरीके से आप 51 modifier को यूज़ कर सकते हो। बेसिक क्या है, आपको ये देखना है कि आप कहाँ पे कैसे यूज़ करोगे और कैसे आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर दोगे, ठीक है। एलिमिनेट करने के लिए बेस्ट चीज़ है वही जो मैंने आपको पहले बताया था कि you have to check whether the 51 modifier is come with add on code. अगर एड ऑन कोड के साथ आता है तो आप उस ऑप्शन को डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं। आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि आप 51 modifier कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। If you like my video please hit the like button, share and subscribe my channel for more videos related to modifier and much more.